Welcome to GK FACTS current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए अभी जो है आप लोगों ने काफी बार न्यूज में भी सुना होगा और काफी चर्चा में ये टॉपिक है कि आखिर joshimath में जो धसाव हो रहा है, यानी कि जो जमीन वहां धस रही है, दरारें आ रही है, उसका कारण क्या है। ठीक है, ऐसा क्या हुआ है uttarakhand की इस जमीन के अंदर कि यहाँ पर जो है जमीन को धसाव देखा जा रहा है। हालांकि uttarakhand में समय समय पर हमें आपदा देखने को मिलती रहती है, लेकिन अभी जो है काफी समय के बाद joshimath में एक बार फिर से वही इतिहास दोहराया जा रहा है जो कि कभी 1900 के दशक में दोहराया गया था। ठीक है, ऐसा यहाँ पर क्या हुआ है इसके ऊपर बात करेंगे। joshimath में जो जमीनें जो धंस जा रही हैं, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? क्या प्राकृतिक आपदा यहाँ कारण है, लोगों के द्वारा कुछ गलत हो रहा है या फिर सरकार की गलती है, इसके ऊपर बात करेंगे। कुल मिला के टॉपिक आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। एक दो नंबर का क्वेश्चन है जो कि यहाँ से आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। साथ में ये जो टॉपिक है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ में अगर आप UPSC या PCS की तैयारी कर रहे हैं तो भी काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर आपको इसका टेलीग्राम चाहिए तो वो जो है आपको इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो टेलीग्राम पर मिल जाएगा और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर, चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं एक एक करके joshimath का पूरा बारे में, ये न्यूज के बारे में कि आखिर में ये न्यूज क्या है। ठीक है, तो अभी आपने न्यूज में तो काफी बार सुन ही लिया होगा कि joshimath जो कि uttarakhand के अंदर एक जगह है, वहां पर जमीन धंसने का मामला देखा गया है। ठीक है, इसमें नुकसान जो है वो काफी गंभीर हुआ है। ठीक है, और लापरवाही बुनियादी ढांचे विकास स्थिति को खराब करने वाला जलवायु परिवर्तन की भूमिका के कारण हो सकता है। यानी यहाँ पर जो कारण ये बताया गया है कि जमीन का फट जाना या घरों में दरार आ जाना, इसका कारण कहीं ना कहीं लापरवाही तो है ही है। साथ में बुनियादी ढांचे के विकास और स्थिति का खराब प्रदर्शन, यानी कि जलवायु परिवर्तन जो है उसको कहीं ना कहीं इसमें रखा गया है, क्योंकि जलवायु का परिवर्तन होना uttarakhand में आपदा लाने के बराबर होता है। क्लियर है ना। दूसरी चीज है, यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि 60 से अधिक परिवारों को पहले ही अस्थायी रहित यानी कि केंद्रों में स्थानांतरित कर दिया गया। यहाँ पर अभी तक ये कहा गया है कि 600 से ज्यादा घरों को ढा दिया गया है जिनमें काफी नुकसान था, यानी कि 4500 घर इमारतों को जो है इसमें चुना गया। ठीक है, joshimath के अंदर टोटल जो आबादी है, मतलब टोटल घरों का जो आंकड़ा है वो 4500 के बराबर है, है ना। काफी अच्छा इलाका है ये uttarakhand का। ठीक है, और 4500 के करीब जो है यहाँ पर इमारतें हैं, जिसमें से अभी तक की डेट तक 610 बड़ी जो है इमारतों में दरारें देखी गई है, जिनको ढा भी दिया गया है और यहाँ से लोगों को हटाकर उन्हें सही सेफ स्थानांतरित जगह पर स्थानांतरित कर दिया गया है। ठीक है ना। लेकिन बात यह आती है कि ये सब चीज तो ठीक है, इसका कारण क्या है, यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है, सरकार के द्वारा क्या ऐसा करा जा रहा है कि यहाँ पर इस चीज को जो है लोगों को सामना करना पड़ रहा है। देखिए क्या कहा जा रहा है यहाँ पर कि joshimath में भूमि धंसने का प्राथमिक कारण नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को की जो है Tapovan Vishnugad hydro power project माना जा रहा है। आपको पता होगा कि uttarakhand का जो ये joshimath है, यहाँ पर एक पावर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, यानी कि एक पावर प्रोजेक्ट चल रहा था, ठीक है। क्या चल रहा था, जो कि एक नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन का Tapovan Vishnugad hydro power project है, ठीक है। अब ये कहीं ना कहीं इसका सबसे बड़ा कारण बताया गया है कि जमीन धंसने का ये सबसे बड़ा कारण है, ठीक है। क्योंकि जब इसको जहां पर इसको बनाया जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि प्रकृति को नुकसान पहुंचाकर ही किसी चीज का निर्माण करा जाएगा, है ना। जैसे हम लोग देखते हैं, आपने अपने इलाके में कई बार देखा होगा कि जब हाईवे बनते हैं, ठीक है, जब हाईवे का निर्माण होता है तो क्या होता है, हाईवे के निर्माण में पेड़ों का काटना पड़ जाता है, पेड़ों को काटना पड़ता है, है ना। चलिए जमीन का तो जमीन को तो खोदते हैं वो तो ठीक है, लेकिन पेड़ों को काटा जाता है, यानी कि प्रकृति को नुकसान पहुंचाया जाता है। अब बात यह आती है कि प्रकृति को नुकसान अगर dev bhoomi uttarakhand में पहुंचाया जाता है तो फिर हमें आपदा देखने को मिलती है। हम अभी भी uttarakhand में जो केदारनाथ में आपदा आई थी उसको आप नहीं भूलेंगे, उसका भी कहीं ना कहीं कारण यही था कि लोगों के द्वारा वह दुर्व्यवहार हो रहा था, वहां पर काफी ऐसी चीजें देखने को मिली थी जो कि गलत थी, है ना। तो यहाँ पर ये जो नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन चल रहा था, यानी कि ये पावर प्रोजेक्ट चल रहा था, इसमें जो मशीनों का यूज था, आप ये कह सकते हैं जो मशीनें थी वो काफी मतलब उन्होंने उन्हों के द्वारा भी यहाँ पर चीजों को नुकसान हुआ है, घरों को नुकसान हुआ है, क्योंकि joshimath एक तरीके से खोखला इलाका है। ये पृथ्वी के उस पैनल में आता है जहां पर भूकंप के झटके सबसे ज्यादा देखे जाते हैं, ठीक है। और जैसी बात है, अगर यहाँ पर भूकंप के झटके सबसे ज्यादा देखे जाते हैं तो मशीनों का जब यहाँ पर यूज होता है तो यहाँ पर आपदा देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। मतलब इसको हम आपदा नहीं बोलेंगे, लेकिन लोगों के घर तो बर्बाद हो गए ना, उनकी बनाई हुई वो इमारत जिन्हों को बनाने में उन्होंने अपनी पूरा करियर लगाया होगा, पूरी मेहनत लगाई होगी, पूरा उम्र लगा दी होगी कितनों ने, वो तो बर्बाद हो गया, है ना। तो वो चीजें है। तो याद रखिएगा कि ये जो joshimath के अंदर जो भूमि धंसने का जो मामला है, इसमें प्राथमिक कारण अगर पूछा जाएगा तो नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन यानी कि जो ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चल रहा है इसको माना गया है। हालांकि इसमें जो विशेषज्ञ उन्होंने ये भी कहा है कि जलवायु परिवर्तन एक अपना बहुत बड़े योगदान निभा रहा है, ठीक है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा अगर क्लाइमेट चेंज कहीं हो रहा है किसी देश में तो वो भारत है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि आईपीसीसी का भी कहीं ना कहीं इसमें बहुत बड़ा है, ठीक। तो आईपीसीसी की जो नवीनतम रिपोर्ट के लेखक में से एक जलवायु वैज्ञानिक है अंजल प्रकाश। अंजल प्रकाश क्या कहते हैं, इन्होंने कहा है कि जलवायु वैज्ञानिक अंजल प्रकाश ने कहा है कि इस परियोजना ने जो है, मतलब ये जो प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था, इस परियोजना ने joshimath में खोखले स्थान के निर्माण की घटना में योगदान दिया है। अभी मैंने क्या कहा था, joshimath जो है, सबसे पहला याद रखिएगा, joshimath वाला जो इलाका है uttarakhand का, वो पृथ्वी के उस भाग में आता है जहां पर भूकंप के झटके सबसे ज्यादा देखे जाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। एक एक तो ये याद रखिएगा। दूसरी चीज ये होती है कि यहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट जो चलाया गया ये उस इलाके में चलाया जा रहा है जो खोखला है। अब खोखले इलाके में अगर आप मशीन चलाएंगे, मशीनों का मशीनों से वहां पर कार्य करेंगे तो नुकसान तो होना ही होना है, है ना। तो ये चीज है। तो यहाँ यहाँ पर जो जलवायु वैज्ञानिक है प्रकाश जी, उन्होंने भी इस बात का पुष्टिकरण करा है कि भैया इस परियोजना ने जोशीमठ में खोखले स्थान पर इस कार्य को अंजाम दिया है। नाजुक हिमालय पर पारिस्थितिक तंत्र में साव जो है सावधानी पूर्वक जो है सावधानी पूर्वक योजना के महत्व पर प्रकाश डाला है इन्होंने, ठीक है ना। इन्होंने इनका कहीं ना कहीं कहना यह था कि यहाँ पर इस कार्य को नहीं करना चाहिए था, तो ऐसी घटना नहीं देखने को मिलती। क्लियर है। आगे बात करते हैं। अब इसका समाधान क्या है, अब इससे क्या हो सकता है, क्योंकि लोगों का तो नुकसान हो गया, इसका समाधान क्या है। अच्छा, इसका समाधान जानने से पहले एक चीज और याद रखिएगा कि जोशीमठ में जो भूमि धंसना है उससे शहर और इसके निवासियों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है, ठीक है। यहाँ पर रहने वाले लोगों पर इस पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा है। और निकासी के अलावा यहाँ पर जबरन जो निकासी है उसके अलावा सैकड़ों घरों में दरारें आ गई है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है लोगों को खाली करा जा रहा है, उनको रख तो सकते नहीं क्योंकि कभी भी उनका इमारतें घर जो है ढह सकते हैं। और इसमें खराब होने की उम्मीद है, मतलब इसीलिए यहाँ पर खाली करा जा रहा है क्योंकि खराब होने की उम्मीद है। कम से कम अभी यहाँ पर यह बताया गया है कि नब्बे परिवार ऐसे हैं जिनको अपने ही घर से बेघर कर दिया गया है, ठीक है ना। नब्बे परिवार ऐसे हैं जिन्होंने अपने घरों को छोड़ दिया है और अभी ये कार्य आगे भी चल रहा है, ठीक है। तो एक तो याद रखिएगा। अब आती है समाधान की बात। तो समाधान ये है कि एच एन बी गढ़वाल विश्वविद्यालय में भूवैज्ञानिक विभाग के प्रमुख है प्रोफेसर वाई पी सौंदरियाल। इन्होंने कहा है भविष्य में होने वाली आपदाओं को रोकने के लिए कड़े नियम और विनियमों को लागू करने का आह्वान करते हैं ये। इन्होंने कहा है कि ऐसा हमें आगे दोबारा ना देखना पड़े, इसके लिए गवर्नमेंट को इसमें नियम का पालन करना चाहिए और एक नियम बनाने चाहिए। क्यों बनाने चाहिए? क्योंकि उत्तराखंड का अधिकांश जो हिस्सा है, जोशीमठ ही नहीं, उत्तराखंड का अधिकांश जो हिस्सा है वो भूकंपीय क्षेत्र माना जाता है, ठीक है। अभी मैं वही चीज आपको बार बार समझा रहा था कि उत्तराखंड जो है, जो उत्तराखंड राज्य है वो पृथ्वी का वो हिस्सा माना जाता है जहां पर भूकंप के झटके सबसे ज्यादा आ सकते हैं, उम्मीद होती है। क्यों होती है? क्योंकि ये भूकंपीय क्षेत्र क्या होता है जो कि फोर और फाइव में स्थित है, ठीक है। और जो क्षेत्र फोर और फाइव में स्थित होता है वो भूकंप के झटके वहां सबसे ज्यादा देखे जाते हैं। तो भूकंप की दृष्टि से संवेदनशील इलाका है उत्तराखंड, ठीक है। जलवायु परिवर्तन अधिक चरम मौसम की घटनाओं के साथ साथ स्थिति को खराब कर रहा है, ठीक है। और एक और कारण यहाँ पर इन्होंने बताया कि जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंज उत्तराखंड में कहीं ना कहीं आपदा लाने का सबसे बड़ा कारण है।
चाहे वो फिर जो है केदारनाथ वाली घटना हो या फिर अभी जोशीमठ की घटना हो, ऐसा देखा जाता है। और यही नहीं है कि uttarakhand में यही दो घटनाएं हुई है, आप सुनते भी रहते होंगे, पंद्रह दिन दस दिन के बाद न्यूज आती रहती है कि आज कहीं बादल फटा है, कहीं पर जमीन धसी है, पहाड़ धस गए। तो ये सारी चीजें क्यों होती है? क्लाइमेट चेंज कहीं ना कहीं इसका एक बहुत बड़ा कारण है। जल विद्युत परियोजना से होने वाले पर्यावरण और पारिस्थितिक क्षति से जुड़े लागत को देखते हुए अंजल प्रकाश जो थे उन्होंने भी कहा कि वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत का समाधान के रूप में देखने का इन्होंने सुझाव दिया है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। आगे इसमें क्या कहा जा रहा है, joshimath में स्थित कोई नई नहीं है, ठीक है, ये स्थिति कोई भी नई नहीं है, यहाँ पर यह बताया जा रहा है, क्योंकि 1970 में भी ऐसा देखा गया था। 1970 के दशक में भूमि धंसने की घटना भी सामने आई थी। 1978 में गढ़वाल आयुक्त थे महेश चंद्र मिश्रा, उन्होंने नेतृत्व में एक पैनल ने एक रिपोर्ट में प्रस्तुत की जिसमें ये कहा गया था कि शहर और नीति और माणा घाटियों में मोरेन पर स्थित होने के कारण बड़े निर्माण कार्य नहीं किए जाने चाहिए। देखिए कहीं ना कहीं ये भी एक कारण है कि गवर्नमेंट को यहाँ पर ये समझना पड़ेगा कि वो यहाँ पर कोई भी ऐसा कार्य ना करे, कोई भी इतना बड़ा कार्य ना करे जो यहाँ पर ऐसी स्थिति खड़ी हो। अब जैसे ये पावर प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था, अब आप समझ सकते हैं जब थर्मल पावर प्रोजेक्ट चलाया जाता है तो उसके लिए कोई छोटी मोटी भूमि नहीं चाहिए होती है, उसके लिए कई सैकड़ों एकड़ों कई सैकड़ों की भूमि जो है लग जाती है, ठीक है, और उसमें चलेगी मशीनें। joshimath वैसी खोखला इलाका है, ठीक है, और दूसरा uttarakhand पूरा जो है भूकंप का क्षेत्र माना जाता है, तो ये घटना यहाँ पर होना जरूरी है, ठीक है। तो ये चीजें होती है, क्लियर हो गया। अभी जैसे केदारनाथ में जब घटना हुई थी तो उससे पहले केदारनाथ में भी कहीं ना उससे कहीं काफी दूर जो है प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था, वो प्रोजेक्ट भी पूरी तरीके से नष्ट हो गया था उसमें, है ना, फिर सरकार ने बंद कर दिया, ये प्रोजेक्ट भी यहाँ पर बंद हो चुका है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक सच्ची बात है कि भैया यहाँ पर जो है बड़े कार्य नहीं हो सकते हैं, नहीं चलाए जा सकते हैं। और आईपीसीसी जो है उसके 2019 और 2022 की रिपोर्ट में इस तरह की आपदाओं के लिए क्षेत्र की उच्च संवेदनशीलता को नोट किया गया था, ठीक है। तो ये पूरा joshimath वाला मामला था गाइस। I hope आप इस joshimath के मामले को अच्छे से समझे होंगे, समाधान समझे होंगे कि क्या है, ठीक है। कहीं ना कहीं बात यह भी है कि देवभूमि है uttarakhand, यहाँ पर मशीनें नहीं चलाई जा सकती है। अगर आपने चलाई तो फिर आपदा भी आपको ही झेलनी पड़ेगी, क्योंकि नुकसान किसी का नहीं है, मनुष्य का है, ठीक है। तो I hope आप इस टॉपिक को अच्छे से जाने होंगे। कोई डाउट लगा हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आंसर मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर तो कर ही देना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। साथ में जो है कुछ डाउट लगा हो तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन भी कर लीजिएगा, ठीक है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सुबह की वोकैबुलरी नहीं देखे देख लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, have a nice day, thanks for watching.